आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है नरसिंहपुर जिले की चिट्ठी, आलेख आशीष जैन, वाचन स्वर शरद बाघेला। नरसिंहपुर जिले में सभी स्थानों पर गणेश उत्सव और दक्ष लक्षण पर्व हर्षोल्लास के साथ संपन्न हो रहे हैं। जिले के सभी गणेश पंडालों में शाम को आरती पूजन के साथ भक्तों की खासी भीड़ गणपति दर्शन के लिए पहुँच रही हैं। वहीं दिगंबर जैन मंदिरों में सुबह से भगवान जिनेन्द्र देव के अभिषेक पूजन और शांति धारा की जा रही है तो वहीं शाम को आरती प्रवचन और सांस्कृतिक कार्यक्रमों का सिलसिला जारी है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव पिछले दिनों रक्षाबंधन और श्रावण उत्सव में नरसिंहपुर के कृषि उपज मंडी परिसर में आयोजित लाडली बहनों के आभार से उपहार कार्यक्रम में शामिल हुए। उन्होंने कहा कि बहनों के सशक्तिकरण के लिए सरकार कृत संकल्पित है। प्रदेश की जनता के साथ तथा बहनों के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने का एक अलग ही आनंद है। बहनों ने जो आज जिस स्नेह से उन्हें राखी बांधी है, उसे वो नहीं भूल सकेंगे। इस मौके पर एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए से अधिक की लागत निर्माण कार्यों का लोकार्पण, भूमि पूजन और शिलान्यास किया गया। शांति और अहिंसा जैसे मूल्यों को बरकरार रखने के लिए सामर्थ्य बेहद जरूरी है। भारत एक ऐसा देश है जो सामाजिक सद्भाव, शांति और अहिंसा के रास्ते पर चलने का संदेश देता है। ये बात प्रदेश के पंचायत एवं ग्रामीण विकास व श्रम मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने पिछले दिनों जनपद मैदान नरसिंहपुर में विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में कही। कार्यक्रम में मंत्री श्री पटेल व अन्य अतिथियों ने विभाजन विभीषिका से प्रभावित परिवारों के सदस्यों को शॉल और श्रीफल भेंट कर सम्मानित किया। प्रधानमंत्री जनमन पीवीटीजी मिशन के अंतर्गत पिछड़ी जनजातियों भारिया के संबंधित मुखिया व परिवारजनों को विभिन्न शासकीय योजनाओं का लाभ दिलाए जाने के लिए कैंप आयोजित किए जा रहे हैं। ये कैंप जनपद पंचायत बाबई चिचली की ग्राम पंचायत भील मड़ाना के ग्राम भील मड़ाना राजस्व, वन कोटरी और हींग पानी के लिए कैंप लगाए जा रहे हैं। ग्राम पंचायत भील मड़ाना में 10 से 14 सितंबर को कैंप आयोजित किए गए। सिविल अस्पताल गाडरवाड़ा में इलाज के लिए आने वाले मरीजों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएँ मुहैया कराना हमारी जिम्मेदारी है। स्वास्थ्य सुविधाओं के स्तर को व्यवस्थित कर उसे सुचारू रूप से बनाए रखने और मरीजों के समुचित इलाज की व्यवस्था रखने के निर्देश परिवहन एवं स्कूल शिक्षा मंत्री उदय प्रताप सिंह ने अपने गाडरवाड़ा प्रवास के दौरान सिविल अस्पताल में आयोजित रोगी कल्याण समिति की बैठक में पिछले दिनों दिए। बैठक में एजेंडावार विस्तृत चर्चा की गई और विभिन्न प्रस्तावों की स्वीकृति प्रदान की गई। बैठक में मंत्री श्री सिंह ने कहा कि आवश्यकता पड़ने पर क्षमता एवं नियमानुसार स्टाफ रख सकते हैं। चिकित्सालय में आवश्यकता अनुसार डॉक्टर्स और स्टाफ के लिए प्रतिवेदन बनाकर अनुमोदन दिया गया। खाद्य सुरक्षा अधिकारियों द्वारा खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम के तहत खाद्य कारोबारकर्ताओं के विरुद्ध दायर विभिन्न प्रकरणों में न्यायालय अपर कलेक्टर और न्याय निर्णयन अधिकारी नरसिंहपुर ने कुल आठ खाद्य कारोबारकर्ताओं के विरुद्ध कुल एक लाख अस्सी हजार रुपए का जुर्माना पिछले दिनों अधिरोपित किया। समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत नवीन व्यावसायिक शिक्षा की स्टार्ट्स प्रोजेक्ट की जिला स्तरीय कौशल प्रदर्शनी का शुभारंभ राधाकृष्णन गार्डन नरसिंहपुर में कलेक्टर शीतला पटले ने किया। उन्होंने यहाँ लगाई गई प्रदर्शनी का अवलोकन कर विद्यार्थियों द्वारा बनाए गए मॉडल पर चर्चा की और जानकारी ली।
कलेक्टर शीतला पटले की मौजूदगी में राष्ट्रीय पशु संगणना का एक दिवसीय प्रशिक्षण पिछले दिनों डाइट नरसिंहपुर में संपन्न हुआ। प्रशिक्षण में प्रगणक एवं पर्यवेक्षकों को पशु संगणना ऐप के माध्यम से डाटा एकत्रित करने की जानकारी दी गई। प्रशिक्षण ऑनलाइन डेमो के माध्यम से दिया गया। चंद्रयान तीन मिशन की ऐतिहासिक सफलता के बाद पहली बार पिछली 23 अगस्त को ज़िले के हायर सेकेंडरी विद्यालय में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाया गया। सीएम राइज एसडीएम विद्यालय नरसिंहपुर और उत्कृष्ट विद्यालय नरसिंहपुर में महामहिम राष्ट्रपति और वैज्ञानिकों द्वारा दिल्ली में आयोजित अंतरिक्ष दिवस का लाइव प्रसारण देखा व सुना गया। बच्चों ने चंद्रयान तीन के विषय में अपने विचार व्यक्त भी किए। दिल्ली के लाल किले पर आयोजित ध्वजारोहण कार्यक्रम में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI द्वारा नरसिंहपुर ज़िले की ग्राम पंचायत गोटेगांव खेड़ा की सरपंच प्रियंका खेमरिया को सम्मानित किया गया। इस विशेष कार्यक्रम में भारत सरकार द्वारा प्रदेश की 10 महिला सरपंचों को आमंत्रित किया गया, जिसमें नरसिंहपुर ज़िले की सरपंच प्रियंका खेमरिया शामिल हुई। श्रीमती खेमरिया ने बताया कि उनके गाँव में स्वच्छता, शिक्षा और स्वास्थ्य को प्राथमिकता दी गई है। गाँव में नियमित कैंप लगाकर निशुल्क चिकित्सा सेवाएँ प्रदान की जाती हैं। बच्चों के लिए प्रेरणादायक प्रतियोगिताएँ आयोजित की जाती हैं। उन्होंने ये भी बताया कि गाँव के मजदूरों को स्थानीय स्तर पर काम उपलब्ध कराया जाता है और उनकी सुविधा के लिए विभिन्न उपकरण प्रदान किए जाते हैं। नरसिंहपुर ज़िले की चिट्ठी समाप्त हुई।